इस वीडियो में हम पढ़ेंगे gk से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें मैंने 35 क्वेश्चंस लिए हैं जो सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो का जो PDF लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज के जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो एमसीक्यू टाइप्स के क्वेश्चंस हैं। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। Let's start the video. तो क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? तो जो वायुमंडल है उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? तो 21% है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, 21%। क्वेश्चन नंबर दो, आर्यभट्ट एक प्रसिद्ध, तो आर्यभट्ट एक प्रसिद्ध क्या थे? तो खगोलवेत्ता थे। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, खगोलवेत्ता। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के एक महान ज्योतिषविद और गणितज्ञ थे, जिन्हें प्राचीन गणितज्ञ और ज्योतिषविद और खगोलीय के नाम से भी जाना जाता था। अगर आपसे एग्जाम्स में पूछ ले कि आर्यभट्ट एक प्रसिद्ध क्या है, अगर वहां पे प्राचीन गणितज्ञ है, ज्योतिषविद है और अगर खगोलीय है, तो इन तीनों ऑप्शन में से जो है अगर ये ऑप्शन में है तो आपको इसी को टिक करना है। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्न में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दूसरी राज्य भाषा है? तो वो कौन सी भाषा है जो उत्तर प्रदेश की दूसरी राज्य भाषा है? तो उर्दू जो है उत्तर प्रदेश की दूसरी राज्य भाषा है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, उर्दू। क्वेश्चन नंबर चार, भारत का कौन सा प्रदेश रबर का सबसे अधिक उत्पादक करता है? तो वो कौन सा प्रदेश है जो सबसे अधिक रबड़ का उत्पादक करता है? तो केरल है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, केरल। क्वेश्चन नंबर पांच, ब्रिटेन की मुद्रा का नाम है। तो ब्रिटेन की मुद्रा का नाम क्या है? तो पाउंड जो है ब्रिटेन की मुद्रा है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, pound. डॉलर जो है अमेरिका का है और दिनार जो है कुवैत का है। क्वेश्चन नंबर छह, वायुमंडल में कौन सी गैस सबसे ज्यादा होती है? तो वायुमंडल में कौन सी गैस जो है सबसे अधिक होती है? तो नाइट्रोजन जो है सबसे अधिक होती है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, नाइट्रोजन। क्वेश्चन नंबर सात, भारत में कितने वर्ष के अंतराल के बाद जनगणना की जाती है? तो भारत में जो जनगणना है वो कितने वर्ष के बाद की जाती है? तो दस वर्ष के बाद की जाती है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, दस वर्ष में। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो 25 वर्ष होनी चाहिए। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, 25 वर्ष। क्वेश्चन नंबर नौ, कौन सा रक्त वर्ग हर रक्त वर्ग वाले मनुष्य को दिया जाता है? तो कौन सा ब्लड ग्रुप जो है हर रक्त वर्ग वाले मनुष्य को दिया जाता है? तो ओ ब्लड ग्रुप जो है हर मनुष्य को दिया जा सकता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, O blood group. Question number दस, ध्वनि का मापक इकाई को कहते हैं। तो ध्वनि मापक इकाई को क्या कहते हैं? तो डेसिबल कहते हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, decibel.
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? तो इनमें से कौन जो है ग्रह नहीं है? तो शनि भी जो ग्रह है, बृहस्पति भी एक ग्रह है, बुध भी एक ग्रह है, सूर्य जो है ग्रह नहीं है, तारा है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, सूर्य। क्वेश्चन नंबर बारह, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म के हैं? तो जो श्वेतांबर और दिगंबर है ये किस धर्म के हैं? तो जैन धर्म के हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, जैन धर्म। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से भारतीय नेपोलियन किसे माना जाता है? तो भारतीय नेपोलियन जो है किसे माना जाता है? तो समुद्रगुप्त को जो है भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, समुद्रगुप्त। क्वेश्चन नंबर चौदह, पचास के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो जो पचास रुपए के नोट पर जो है किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो रिजर्व बैंक के गवर्नर के जो है हस्ताक्षर होते हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, रिजर्व बैंक के गवर्नर के। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो जो रेफ्रिजरेटर है उसमें कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, अमोनिया। क्वेश्चन नंबर सोलह, विटामिन बी की कमी से बीमारी होती है। तो विटामिन बी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो बेरी बेरी रोग होता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, beri beri. Question number सत्रह, माइक्रोसॉफ्ट किंग किसे कहा जाता है? तो जो माइक्रोसॉफ्ट का किंग है वो किसे कहा जाता है? तो बिल गेट्स को जो है माइक्रोसॉफ्ट का किंग कहा जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Bill Gates. Question number अठारह, कौन सी गैस वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो कौन सी गैस है जो वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, chlorofluorocarbon. Question number उन्नीस, गैस एजेंसी द्वारा सिलेंडर में भरकर दी जाने वाली कुकिंग गैस है। तो जो गैस एजेंसियों द्वारा जो सिलेंडर में भर के दी जाने वाली गैस कौन सी गैस होती है? तो द्रव गैस होती है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, द्रव। एलपीजी की फुल फॉर्म जो है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है, जिसका हिंदी में मतलब है द्रवित पेट्रोलियम गैस। क्वेश्चन नंबर बीस, डिस्कवरी ऑफ इंडिया का लेखक है। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो जवाहरलाल नेहरू जो है डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, Jawaharlal Nehru. Question number इक्कीस, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो जो राज्यपाल है उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति जो है राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर बाईस, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो जय जवान जय किसान का जो नारा है वो किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, लाल बहादुर शास्त्री।
क्वेश्चन नंबर तेईस, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो जो द्रोणाचार्य पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो खेल प्रशिक्षण में किया जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, खेल प्रशिक्षण यानी स्पोर्ट कोच को दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, साइना नेहवाल का नाम किस खेल से जुड़ा है? तो जो साइना नेहवाल है वो किस खेल से जुड़ी है? तो बैडमिंटन से जुड़ी है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, badminton. क्वेश्चन नंबर पच्चीस, सांची का स्तूप का निर्माण किसने कराया? तो जो सांची का स्तूप है उसका निर्माण किसने करवाया था? तो अशोक ने करवाया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, अशोक। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर कुंभ का मेला नहीं लगता है? तो वो कौन सा स्थान है जो जहाँ पे कुंभ का मेला नहीं लगता है? तो उज्जैन में भी लगता है, इलाहाबाद में भी लगता है और हरिद्वार में भी लगता है, पर वाराणसी में जो है कुंभ का मेला नहीं लगता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, Varanasi. क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, कथकली निम्नलिखित में से कौन से राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो जो कथकली है वो किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो केरल का है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, केरल। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, किस नदी का उद्गम भारत से बाहर है? तो वो कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारत से बाहर है? तो ब्रह्मपुत्र की है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, ब्रह्मपुत्र। क्वेश्चन नंबर उनतीस, चंबल नदी किन राज्यों से होकर बहती है? तो जो चंबल नदी है वो किन राज्यों से होकर बहती है? तो उत्तर प्रदेश से भी बहती है, मध्य प्रदेश से भी बहती है और राजस्थान से भी बहती है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। क्वेश्चन नंबर तीस, स्वतंत्रता के बाद रियासतों और एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसके द्वारा निभाई गई थी? तो स्वतंत्रता के बाद रियासतों का एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाई थी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number इकतीस, चरकुला नृत्य से संबंधित है। तो जो चरकुला नृत्य है कहाँ से संबंधित है? तो उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Uttar Pradesh. Question number बत्तीस, हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? तो हर्षवर्धन की जो राजधानी है वो कहाँ पर थी? तो कन्नौज में थी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, कन्नौज। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो जो महात्मा बुद्ध है उन्होंने अपना प्रथम उपदेश जो है वो कहाँ पर दिया था? तो सारनाथ में दिया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? A, Sarnath. क्वेश्चन नंबर चौंतीस, कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है। तो जो कंप्यूटर की मेमोरी है उसका मापन किसके द्वारा किया जाता है? तो बीट्स के द्वारा किया जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, बीट्स के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का प्रथम उपग्रह था। तो अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा था? तो आर्यभट्ट था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, आर्यभट्ट।